हे गाइस, स्वागत है आपका neet 2024 के एक और वीडियो solution में। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं thermodynamics चैप्टर के question की। कहता है कि workdone कैलकुलेट करना है during a isothermal reversible process, जिसके अंदर में 1 मोल hydrogen gas है 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे और प्रेशर 20 atmosphere से 10 एटीएम पे जा रहा है। इससे पहले कि solution बताऊं, आप ज़रूर चैनल को subscribe करिए और वीडियो को लाइक करिए। तो देखिए, अगर isothermal reversible expansion है तो वर्क नेगेटिव होता है। इसको आप फॉर्मूले से भी देख सकते थे कि वर्क होगा minus two point three zero three N R T log V final upon V initial, final volume upon initial volume. अब क्योंकि ये isothermal प्रोसेस है, टेम्परेचर विल रिमेन कांस्टेंट, तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो पीवी का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, यानी P1 V1 is equal to P2 V2। यानी कि अगर मैं V2 by V1 लिखूं तो that will come out to be P1 by P2। क्योंकि question में वॉल्यूम नहीं दे रखा तो इसलिए हम क्या करेंगे, V final upon V initial की जगह P initial by P final replace कर देंगे, जो अभी हमने डिराइव किया। तो अब वर्क आ जाएगा minus two point three zero three N R T log P initial by P final, P initial by P final. अब बस इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है और आंसर आ जाएगा। तो minus two point three zero three, number of moles यहाँ देखें अगर तो 1 है, आर की वैल्यू question कह रहा है 2 calorie kelvin inverse mole inverse लेना है तो 2 से मल्टीप्लाई, और टेम्परेचर है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, फॉर्मूले में हमेशा temperature should be in kelvin, तो 273 प्लस 25 डिग्री सेंटीग्रेड कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 298, और लॉग के अंदर आएगा, अ, P initial by P final, that means 20 by 10, minus two point three zero three into one into two into two ninety eight, और लॉग 2 आ जाता है। लॉग 2 की वैल्यू होती है 0.3010, इसको पुट कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर दिया मैंने 0.3010 से, और मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा minus four one three point one four calorie, and that will be the answer. तो ऐसा एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है जो नेगेटिव में है, that is option number 2, तो सेकंड आ जाएगा इसका answer. So thank you for watching. Video पसंद आया तो लाइक करो, subscribe करो, और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.